Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम child psychology and pedagogy के बाल विकास के सिद्धांत से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। ये जो सिद्धांत है इससे रिलेटेड सिंपल क्वेश्चन भी हैं, लेकिन अलग अलग साइकोलॉजिस्ट ने अलग अलग सिद्धांत दिए हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। फिलहाल बाल विकास के सिद्धांत से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आज हम इस वीडियो में उनको कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, विकास सामान्यतः सिर से पांव की तरफ अग्रसर होता है, विकास का यह सिद्धांत क्या कहलाता है? जो सिर से पांव की तरफ हमारी development होती है उस सिद्धांत को हम क्या कहते हैं? द्विपार्श्व से एक पार्श्वीय, प्रॉक्सिमोडिस्टल मतलब अंदर से बाहर की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर, या शिरोपादीय। तो इसका जो सही उत्तर है वो है शिरोपादीय। इस सिद्धांत को हम कहते हैं जो सिर से पांव की तरफ होता है शिरोपादीय। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, केंद्र से परिधि की ओर अग्रसर होने वाले विकास को क्या कहते हैं? जो सेंटर से जो विकास होता है और परिधि तक जाता है उसको हम क्या कहते हैं? वर्तुलाकार विकास, रेखीय विकास, समीप दूराभिमुख मुख या शिरोपादीय। तो इसका जो सही उत्तर है वो है रेखीय विकास। इस विकास को जो केंद्र से परिधि की ओर होता है उसे हम रेखीय विकास कहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को तथा फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीखता है। मतलब एक बच्चा है वो पहले पूरे एक हाथ को चलाता है, फिर उंगलियों को चलाता है, फिर हाथ और उंगलियों दोनों को मिक्स करके इकट्ठे चलाना सीखता है। तो ये उदाहरण वृद्धि और विकास के किस सिद्धांत को दर्शाता है? मतलब जो भी बच्चा ये एक्टिविटी कर रहा है, ये जो है हमारे जो आ, हमारी जो वृद्धि और विकास है इसके कौन से सिद्धांत को दर्शाता है? तो ऑप्शंस हैं निरंतरता का सिद्धांत, सामान्य से विशेष का सिद्धांत, व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत या एकीकरण का सिद्धांत। तो इस सिद्धांत को हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एकीकरण का सिद्धांत। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अभिवृद्धि और विकास का सिद्धांत नहीं है? अब ऐसा कौन सा सिद्धांत आएगा जो अभिवृद्धि और विकास का नहीं है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, समान प्रतिमान का सिद्धांत, गलत विकास का सिद्धांत, विशिष्ट से सामान्य क्रियाओं का सिद्धांत या व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत। तो इसमें से कौन सा है जो अभिवृद्धि और विकास का सिद्धांत नहीं है? वो है सी, विशिष्ट से सामान्य क्रियाओं का सिद्धांत। मतलब जो भी विशिष्ट से सामान्य में जो क्रियाएं आती हैं वो अभिवृद्धि और विकास के सिद्धांत के अंतर्गत नहीं आती।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अध्यापक या अध्यापिका ने पाया कि एक विद्यार्थी वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है। उसने अनुमान लगाया कि वह हीरा यानी कि डायमंड का चित्र बनाने में भी कठिनाई अनुभव करेगा। उसने निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर यह अनुमान लगाया? अब देखिए, जो भी हमारे child psychology या नॉर्मल Educational psychology से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं, वो ऐसे क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं ताकि आप लोग एक टीचर बनने वाले हो तो आप लोग जो है बच्चे की साइकोलॉजी से कितना मतलब उनसे नॉलेज आप रखते हो उसके बारे में, तो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मान लीजिए इसमें पूछा है, एक अध्यापक सोच रहा है कि एक बच्चा वर्ग मतलब स्क्वायर बनाने के लिए, जो ये स्क्वायर आपको पिक्चर में दिख रहा है, इसको बनाने के लिए उसको बहुत कठिनाई हो रही है। तो उनको लगा कि डेफिनेटली जब डायमंड का चित्र वो बनाएगा तो उसके लिए भी उसको कठिनाई ज़रूर अनुभव होगी, क्योंकि जो स्क्वायर और डायमंड में जो लाइंस लगती हैं वो मिलती जुलती हैं। तो ये किस सिद्धांत से उसने ये अनुमान लगाया? ऑप्शंस हैं, विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने की प्रवृत्ति से संबद्ध है, विकास की प्रक्रिया एक उत्परिवर्तनीय प्रक्रिया है, विकास निरंतर होता रहता है, अलग-अलग लोगों के लिए विकास की प्रक्रिया भी अलग होती है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने की प्रवृत्ति से संबद्ध है। मतलब सीक्वेंस वाइज होता है, पहले इजी चीज सीखेगा, फिर उससे टफ, फिर उससे टफ, फिर उससे टफ। तो विकास एक व्यवस्थित मतलब सिस्टमेटिक वे में होने वाली जो है वो प्रवृत्ति है। इसी से टीचर ने ये अनुमान लगाया कि जो बच्चा वर्क भी नहीं बना पा रहा है वो कल को डायमंड का चित्र बनाने में भी उसको जो है काफ़ी कठिनाई आएगी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपने इसको ढंग से समझना है। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से एक विकास का सिद्धांत है। जो ऑप्शंस आएंगे उनमें से केवल एक ही होगा जो विकास का सिद्धांत रहेगा। विकास हमेशा रेखीय होता है, सभी की विकास दर समान नहीं होती, विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतः संबंधित नहीं हैं, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सभी की विकास दर समान नहीं होती। विकास का ये मेन सिद्धांत है कि सभी की जो development है वो एक जैसी नहीं होती, अलग-अलग तरह से अपने अपने हिसाब से सब डेवलप करते हैं लाइफ में। ओके, अगला प्रश्न है, नरेश और मुकेश की आयु समान है, उनके सामाजिक एवं मानसिक विकास में काफी अंतर है, यह विकास के किस सिद्धांत के कारण होता है? इसका मतलब यह है कि नरेश और मुकेश की आयु तो सेम है, लेकिन उनके जो है सोशल और जो इमोशनल विकास में काफी अंतर है। तो ये किस सिद्धांत के कारण होता है? आयु सेम होने पे भी सारे इंसान एक जैसे नहीं हो सकते, तो इसी के बारे में बताना ये किस सिद्धांत के अंतर्गत आता है। परिमार्जितता का सिद्धांत, निश्चित व पूर्व कथनीय प्रतिरूप का सिद्धांत, व्यक्तिगतता का सिद्धांत या समान प्रतिमान का सिद्धांत। तो ये जो आयु जो सेम रहने पर भी जो सोशली और मेंटली जो डिफरेंस है वो क्यों है? वो है व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत मतलब व्यक्तिगतता का सिद्धांत। ओके, मीन्स इंडिविजुअल डिफरेंसेस, जो इंडिविजुअलिटी का सिद्धांत होता है वो इसके अंडर आता है, व्यक्तिगतता का सिद्धांत। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से विकास का कौन सा सिद्धांत गलत है? इनमें से कौन सा जो विकास का सिद्धांत है वो सही नहीं है? विकास में व्यक्तिक विभिन्नता होती है, विकास संयोगों का परिणाम है, यह एक सतत प्रक्रिया है, यह पूर्व कथनीय है। इसका जो सही उत्तर रहेगा वो है विकास संयोगों का परिणाम है। तो ये सिद्धांत जो है इसका गलत है कि विकास संयोगों का परिणाम नहीं है, ये तो एक कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष अवधि के दौरान विकास प्रगति करता है, लेकिन इस अवधि में समायोजन के लिए विराम करता है। यह विकास के निम्न किस नियम को अनुसरित करता है? क्वेश्चन पढ़ने से आपको समझ आ गया होगा कि एक समायोजन के लिए जो एक जगह है रुक जाता है विकास, तो ये कौन सा जो है सिद्धांत रहेगा? समन्वय का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, चक्राकार प्रगति का सिद्धांत या समान प्रतिमान का सिद्धांत। इसका जो सही उत्तर है वो है चक्राकार प्रगति का सिद्धांत। जब जो है विकास बीच में जो है एडजस्टमेंट के लिए थोड़ा सा विराम करता है, स्टॉपेज लगाता है, तो वो रहता है हमारा चक्राकार प्रगति का सिद्धांत। ओके, अगला क्वेश्चन है, संकल्पनाओं की व्यवस्थित प्रस्तुति विकास के निम्न किन सिद्धांतों के साथ संबंधित हो सकती है? संकल्पनाएं मतलब जो हमारी इमेजिनेशंस होती हैं, तो वो किससे संबंधित हो सकती हैं? विद्यार्थी भिन्न दरों पर विकसित होते हैं, विकास के परिणाम स्वरूप वृद्धि होती है, विकास विषम जातीयता से स्वायत्तता की ओर अग्रसर होता है या विकास सापेक्ष रूप से क्रमिक होता है। इसका जो सही उत्तर है वो है डी, विकास सापेक्ष रूप से क्रमिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से किस पर आधारित है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो खेल पद्धति से रिलेटेड है। निचली कक्षाओं में किस पद्धति पर आधारित है? शारीरिक शिक्षा कार्यक्रमों के सिद्धांत पर, शिक्षण पद्धतियों के सिद्धांतों पर, विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर या शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांतों पर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? कि development जो है एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो कभी समाप्त नहीं होता है। यह विचार किससे संबंधित है? अंतः संबंध का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, एकीकरण का सिद्धांत या अंतःक्रिया का सिद्धांत। ये आपको ऑप्शन से थोड़ा सा तो समझ आ ही रहा होगा कि ये कौन से विचार से संबंधित है। ये है निरंतरता का सिद्धांत, मतलब कंटिन्यूटी का जो सिद्धांत है, जो कंटिन्यूअस प्रोसेस है एक development. ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बच्चे के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक को किसमें सहायता प्रदान करता है? मतलब बच्चे के जो विकास के सिद्धांतों को समझना क्यों ज़रूरी है एक टीचर के लिए, और वह किस किसमें हेल्प करता है? शिक्षार्थियों की अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, शिक्षार्थियों को क्यों पढ़ना चाहिए यह औचित्य स्थापित करने में, या शिक्षा के सामाजिक स्तर को पहचानने में, या शिक्षा की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में। तो एक टीचर के लिए किस सिद्धांत के लिए ये हमारी हेल्प करता है? वो करता है शिक्षार्थियों की अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है, निम्न में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? ऐसा कौन सा सिद्धांत आएगा जो जो है ह्यूमन development का सिद्धांत नहीं है? सामान्य से विशिष्ट, प्रतिवर्ती, निरंतरता या अनुक्रमिता। तो इसका जो सही उत्तर है वो है प्रतिवर्ती। प्रतिवर्ती मीन्स रिवर्सिबल। जो सिद्धांत है वो रिवर्सिबल होते हैं, और अनुक्रमिता का मतलब होता है सीक्वेंसिंग। निरंतरता आपको पता है कंटिन्यूटी, और सामान्य से विशिष्ट भी आपको पता ही है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है प्रतिवर्ती। ओके, हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है? अब ऐसा कौन सा कथन आएगा जो development के बारे में सही नहीं है? ऑप्शंस हैं, विकास अंतःक्रिया का फल है, विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, या विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होता है। इसका जो सही उत्तर है वो है डी, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। मतलब विकास जो है स्पेसिफिक से नॉर्मल की ओर जाता है। ठीक है, तो आज की हमारी वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.